हलो एबरिवन कैसे हैं आप लोग ठीक ठाप मज़े में आज है 18 फरवरी 2021 ठीक है आज 18 फरवरी 2021 है और आज भी हम माइक्रोसोफट आउटलुक का टिटोरियल करेंगे हमने कल मोहन का एक्जैम्पल लिया था मोहन ठीक है इनको कहा था आपको कहा था क्या करेंगे सैटिंग के ओप्शन को चेक करेंगे इसके अलावा सैटिंग के ओप्शन को चेक करने के बाद आपको बताया था कि आपको क्या ढूनना है गूगल अकाउंट ठीक है और गूगल अकाउंट के सारे ओप्शन को चेक करेंगे फिर आपको क्या देखना है क्या दे हम लोग कम से कम मनला आज एक तरीके से करेंगे boats अकाउंट लिंक और हम इसी तरह membला configure configure करेंगे इसी तरह फिर हम 5-6 लोगों के accounts देखेंगे फिर a Beijicatingниз पो तो वाजित ओर پर बताना एक इक चीज को जरूरी है अब देखे हम क्या करेंगे विंडो आर करेंगे जीमेल लिखेंगे कंट्रोल एंटर कर देते हैं किसी भी तरीके से जीमेल खोल दीजे जीमेल में हमने एंटर किया जो account आपको configure करना है वो account खोलना है हमने mohan 99 at gmail.com यह account हमने खोल लिया है ठीक है add account का option नहीं तो choosing account का है तो भी उसमें से आप यह देख लें नहीं है तो फिर user another account में जाके और वहाँ पे जाके user another account में जाके आप यह account add कर सकते हैं ठीक है वहाँ पे आपको टैप से adoption का मिल जाएगा ठीक है email edit phone email और phone edit या जो भी आपका password वगरा ठीक तो वो सब मिल जाएगा आपको अब आपको जो हमने mohan का यह account खोल लिया है मान लीजिए आप choose an account का option आया डाउनर से user another account आया क्योंकि mohan 99 नहीं था इसमें सिस्टम में पहले हमने नहीं खोला था user नदर में टैप टैप से हमने email edit करी mohan 99 पिर टैप से password पिर हमने confirm password करा पिर signing button पर enter कर दिया control home करके button basic HTML पर enter करेंगे समझ में आगे हैं आपको सारे मैंने कल भी interface बताएं तो control home करके button basic HTML basic HTML पर enter करेंगे और यहां पर हम करने के बाद setting में जाएंगे क्या setting अब हम यह निन मैथर नमर वन यूज करते हैं हम लेते हैं link list कह लेते हैं link list link list जॉस कहता है element list कहता है nvda कहले कहता है element list nvda तीक हम यहां पर insert f7 करेंगे insert f7 करने के बाद हम यहां पर पीस थोड़ा दीरे insert f7 लेंगे और यहां पर हमें s प्रेस करना security standard spam और setting तो setting पेंटर करेंगे setting पेंटर करने के बाद हम क्या करेंगे यहां पर फिर से यह हमें link चाहिए किसका चाहिए google account का हम इसको कई तरीकों से ढूंड के अलग-अलग लोगों के अलग-अलग account अंफिगर करेंगे लेकिन हम आज method नमर वन यूज कर रहें तो हम फिर से यहां पर element list लेते हैं insert f7 से और जी प्रेस करके हम google account ढूंडते हैं google account पेंटर करेंगे और फिर हम एक लिंक चाहिए security का तो हम insert f7 मैंने कहा क्यूं चाहिए यह सारे option विजिट करने को क्यूं काता कल समझ रहें अब इससे security टूंडेंगे security पे हम enter करेंगे क्या करेंगे enter करेंगे अब हमें यहां पर control home करना है और down arrow से आना है क्यूंकि method number one यूज़ करना है डाउन एरो पे आना है में less secure app less secure app यहां पर एंटर करेंगे तो यह अगर less secure app ऑफ मिल रहा है आपको डायरेक्ट तो enter करके on कर देंगे यह space bar से on कर देंगे उसे ठीक है और अगर सिर्फ less secure app का option मिला है ऑफ on नहीं मिला है तो less secure app ढूंड के down arrow से enter कर देंगे उस पर और down arrow फिर करेंगे वह off मिलेगा less secure less secure app off तो उसको space bar से on कर देंगे अगर not checked होगा तो चेक कर देंगे ठीक है याद रखना और पर down arrow से देखना ओकी यह सेव का option आएगा तो एंटर कर देंगे उस पर क्या कहा मैंने आप से सेटिंग में जाएंगे लिंक लिस्ट लेंगे गूगल अकाउंट लेंगे धूंडेंगे में लिंक लिस्ट लेके गूगल अकाउंट पर इंटर कर देंगे फिर लिंक लिस्ट लेके security security पर इंटर करेंगे फिर link list लेंगे फिर दाउन आरो से less secure app को ढूंढ देंगे less secure app पर इंटर करेंगे अगर less secure off direct मिल जाता दाउन आरो से तो इस पर बार से अन कर देंगे नहीं तो less secure app मिला off on नहीं मिलाए भी तो इस पर down निए दोनकर निए दोन ज्छान से ड्हूंड राइब करेंगे और अगर राइज शर्णते करेंगे और में मेरन ऑप्षिंग करते हैं को कि you can access your Google account you can configure your Google account in कुछ भी करके मनला किसी भी इमेल क्लाइंट से अपना Google account अपना Gmail account configure कर सकते हैं ऐसा कुछ notification आपको मिल जाएगा तो आपको यह समझना है कि down arrow से आपको security में less secure app मिलेगा उसको आपको on करना है अगर less secure app option मिलता है तो और अंटर करके नहीं तो सिर्फ लेस्ट के और एपको option मिला एंटर करेंगे और दाउनर से ओफ तो ऑन कर देंगे हैं ना इंटर से जाओ आउफ तो मिले गई क्योंकि आफ होता है यह तिके मगर दोनों सूर्थत उसमिल कभी less secure app पूरा option मिलता है कभी डायरेक्ट मिल जाता है less secure app आफ तो ऑफ है तो एंटर से और नहीं तो less secure app मिल आया है तो इस पर एंटर करके डाउनर उस इसको off है तो on कर देंगे एंटर से पर डाउनर से देखेंगे कुछ less secure app से related कुछ not checked है तो इसको space bar से चेक कर देंगे अब down arrow tap से देख लेंगे okay save button आ रहा है या नहीं नहीं आ रहा है तो यहां से फिर इसको sign out कर देंगे क्या कर देंगे sign out कर देंगे तो यह आपका account configure हो जाएगा यह method number one था अब मैं आपको कई account configure करके दिखाओंगी तब आपको याद होगा अब हम Monday को दिख करेंगे RITA का account configure इसका RITA का तो आज आप practice कीजिए खयाल रखिए खुश रही है thank you so much